Welcome to our channel examine the BDS. मैं हूं डॉक्टर दिनेश। आज का टॉपिक है erythroblastosis फीटालिस। पेट में जो बच्चे हैं उनमें और जो न्यूबॉर्न बेबीज़ हैं उनमें होने वाला एक हीमोलाइटिक डिसीज़ है। ये आर एच इनकम्पैटिबिलिटी के कारण होता है। जब माँ का ब्लड नेगेटिव होता है और पापा का ब्लड पॉजिटिव होता है तो पापा के द्वारा बच्चा भी पॉजिटिव हो सकता है। उस सिचुएशन में माँ का नेगेटिव बॉडी बेबी का पॉजिटिव बॉडी को फॉरेन सब्सटेंस समझ के उसको अटैक करता है। चलो ये कैसे होता है देखते हैं। आर एच नाम का एक एंटीजन आरबीसी के ऊपर होता है। अगर आरबीसी में आर एच एंटीजन है तो वो पॉजिटिव ब्लड ग्रुप है, अगर नहीं है तो वो नेगेटिव ब्लड ग्रुप है। इस आर एच इनकम्पैटिबिलिटी के द्वारा पहले बच्चे को कोई खतरा नहीं होता, क्योंकि प्लेसेंटल बैरियर माँ और बच्चे को सेपरेट रखता है। और जब बच्चा पैदा होता है, जब प्लेसेंटा डिटैच होता है, तब माँ और बच्चे का खून मिक्स हो जाता है और इसके वजह से माँ का ब्लड आर एच एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करने शुरू हो जाता है। पहला बच्चा पैदा हो जाता है और उसे कुछ नहीं होता। बच्चे के पैदा होने के बाद माँ के अंदर वो आर एच एंटीबॉडीज़ खून मिक्स होने के वजह से डेवलप होता है। और अगर माँ दूसरी बार कंसीव होती हैं और वो बच्चा भी अगर पॉजिटिव निकला, तब माँ का एंटीबॉडीज़ बच्चे को अटैक करता है। इसके वजह से बच्चे में सीवियर हीमोलाइसिस होता है। एंटीबॉडीज़ प्लेसेंटल बैरियर को क्रॉस कर सकते हैं और बच्चे के आरबीसी को हीमोलाइज कर देते हैं। सीवियर हीमोलाइसिस होता है तब बहुत आरबीसीज डिस्ट्रॉय होते हैं और आरबीसीज के वेस्ट प्रोडक्ट में बिलिरुबिन बहुत ज़्यादा हो जाता है और इसके कारण बच्चे को जॉन्डिस होता है। बच्चे में रैपिडली आरबीसीज डिस्ट्रॉय होने के कारण नए आरबीसीज भी रैपिडली प्रोड्यूस होते हैं और वो अंडर डेवलप्ड स्टेज में होते हैं, जो कि प्रो एरिथ्रोब्लास्ट, इसीलिए इसे erythroblastosis फीटालिस कहते हैं। सीवियर हीमोलाइसिस के वजह से बच्चे में तीन कंडीशंस हो सकते हैं। एक है सीवियर अनीमिया, दो है हाइड्रोप्स फीटालिस, तीसरा है कर्निक्टरस। सीवियर अनीमिया में आरबीसी डिस्ट्रॉय हो जाते हैं तो इसकी वजह से आयरन डेफिशिएंसी होता है। हाइड्रोप्स फीटालिस में बच्चे के पूरे बॉडी को शोफ हो जाता है, इसका मतलब एडिमेटस हो जाता है। इसके वजह से बच्चा पेट में ही मर सकता है। तीसरा है कर्निक्टरस। जब आरबीसी सीवियरली डिस्ट्रॉय होते हैं, आरबीसी के बाई प्रोडक्ट्स जो वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं बिलिरुबिन जैसे, वो बहुत इंक्रीज हो जाते हैं और ये बिलिरुबिन जब बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है वो ब्रेन को जाके अफेक्ट करता है और वो बच्चा बहुत ही स्लो और मंदबुद्धि हो जाता है। उसको कभी-कभी सीजर्स भी आता है।
अब हम देखते हैं erythroblastosis फीटालिस को कैसे प्रिवेंट किया जा सकता है। इसके लिए माँ को जब वो कंसीव हुए होते हैं, उनके ट्वेंटी एट्थ और थर्टी फोर्थ वीक में एंटी डी इम्यूनोग्लोबुलिन्स एडमिनिस्टर किया जाता है और बच्चा पैदा होने के बाद भी एक बार एडमिनिस्टर किया जाता है। इसके वजह से माँ के अंदर एक पैसिव इम्यूनिटी क्रिएट होता है। जब हम ही एंटीबॉडीज़ माँ के अंदर डाल देते हैं तो माँ का इम्यून सिस्टम खुद एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस नहीं करता। इस तरह हम माँ के इम्यून सिस्टम को धोखा दे देते हैं। इसके वजह से सेकेंड प्रेगनेंसी में माँ का इम्यून सिस्टम एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस नहीं कर पाता और बच्चा सेफ रहता है। यहाँ पे आज का टॉपिक ख़त्म हो रहा है। अब हम आज का बोनस फैक्ट देखते हैं। ह्यूमन बॉडी का सबसे छोटा सेल स्पर्म सेल होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। Thanks for watching.